Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं rashmisachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ में छोटे वाले बैंगन की बहुत ही बढ़िया नई रेसिपी, हेल्दी रेसिपी, स्वादिष्ट रेसिपी, कम तेल मसाले वाली शेयर कर रही हूँ। बहुत ही बढ़िया बनती है, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो बढ़िया बढ़िया छोटे वाले बैंगन लेने हैं, सॉफ्ट सॉफ्ट, जिसमें कीड़े ना हों। अच्छे से उन्हें धो के सुखा लेना है हमें। और इसके बाद में कुछ इस तरह से हम इसमें पीछे की साइड से चार कट लगाएंगे। चार कट लगाने से जो फ्लेवर है मसालों का, नमक वगैरह है, वो सब अंदर बहुत ही अच्छे से जा सकता है। ये जो छोटे बैंगन की रेसिपी है, इसमें हम कुछ भी स्टफ़ नहीं करेंगे, भरेंगे नहीं अंदर, इसलिए ये बहुत ही कम झंझट वाली है और बहुत आसान है। इसलिए हमने इसमें चार कट लगा दिए हैं क्योंकि अंदर कुछ भरना नहीं है। सारे बैंगन काट लेने के बाद में गैस पर कोई भी कढ़ाई या फिर पैन चढ़ा लेंगे, भारी तले का, जिसमें भी आप बनाना ठीक समझें। इसके बाद में इसमें हम डालेंगे तेल। सरसों के तेल में ही मैं बना रही हूँ। रेगुलर खाना जो बनाती हूँ वो सरसों के तेल में ही बनाती हूँ, लेकिन आप अपना मनपसंद कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तेल हल्का गर्म हो जाएगा तो हम बैंगन को इसमें डालेंगे, सारे बैंगन जो छोटे बैंगन हैं, और इन्हें हम फ्राई करेंगे। बहुत ही कम तेल मैंने लिया है, एक से डेढ़ चम्मच ही, यहाँ पर डेढ़ टीस्पून ही ऑयल लिया है। और अब हमें जो बैंगन को इसमें ऊपर की जो इनकी स्किन है वो उसका कलर चेंज हो जाए, बैंगन थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं, ऐसे हमें बैंगन को फ्राई कर लेना है। डीप फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप नॉन स्टिक बर्तन में बना रहे हैं तो ये बैंगन एक छोटे चम्मच तेल में ही आप इन्हें फ्राई कर सकते हैं। तेल की मात्रा आप अपनी पसंद के हिसाब से इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ज़्यादा तेल में बनेंगे। कवर कर दिया है मैंने इन्हें दो से तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम में। तो देखिए जो बैंगन है वो कवर करने से थोड़ा जल्दी सॉफ्ट हो जाता है और कलर भी बैंगन ने चेंज कर दिया है। तो बस जैसे ही थोड़े से सॉफ्ट लगने लगेंगे, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट हो जाएंगे, तो हम इन्हें निकाल लेंगे। हमें कम्प्लीटली कुक नहीं करना है, पूरी तरह से कुक नहीं करना। ऐसा करने से बाद में इन्हें पकाने में आराम भी होगा और इनका जायका भी बढ़ जाता है। तो अब हम बैंगन को एक एक करके निकाल लेते हैं प्लेट में अलग। और बैंगन की खासियत है कि बैंगन में इतनी अंदर अपने अंदर हीट समा लेता है कि अभी आप देखेंगे पाँच मिनट बाद बैंगन पूरी तरह से सॉफ्ट पड़ गया है। एक बार फिर से हम इसमें थोड़ा सा बिल्कुल तेल डालेंगे। इसमें डालेंगे हम दो से तीन सूखी लाल मिर्च, करी पत्ता डालेंगे आठ से दस। बहुत ही बढ़िया होता है सेहत के लिए, करी पत्ता हमें अपने खाने में ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए। इसके साथ ही साथ इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा।
थोड़ी सी डालेंगे मेथी, मेथी दाना। आंच को धीमा रखा हुआ है जिससे कि कोई भी मसाला जले नहीं और तेल में बहुत ही अच्छे से पक पाए। साथ ही थोड़ा सा डाला है यहाँ पर सौंफ, सौंफ, जीरा, मेथी यहाँ पर लगभग एक चौथाई चम्मच के जितना डाल देना है और डाल रही हूँ उतना ही लगभग राई। तो ये सारी चीज़ें डालने के बाद में हम इसे अच्छे से चटका करके पका लेते हैं। ये दोस्तों एक उड़िया रेसिपी है, ट्रेडिशनल रेसिपी है। उड़ीसा में इस तरह से जो दही बैंगन है वो बनाया जाता है। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, आप लोग एक बार ट्राई करके देखिए। सारे मसाले हो जाने के बाद में इसके बाद हम इसमें एक प्याज डाल देंगे, बारीक कटा हुआ मीडियम साइज़ का प्याज डाल दीजिए और प्याज को अब हम भून लेते हैं। आप देख रहे हैं तेल की मात्रा बेहद कम है, हम इतने कम तेल में ही इस सब्ज़ी को बनाएंगे। बिल्कुल थोड़ा सा मैंने नमक डाल लिया है जिससे कि जो प्याज है हमारे वो सॉफ्ट हो जाए। अब प्याज को हम थोड़ा सा पका लेते हैं। बहुत ज़्यादा इसे डार्क ब्राउन तो नहीं करना है, लेकिन अच्छी तरह से इसे ज़रूर पका लेना है। तो प्याज अभी पकने लगा है, सॉफ्ट हो गया है, थोड़ा थोड़ा सा ऑयल रिलीज़ कर रहा है। तो इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट मैंने आधा चम्मच ले लिया है। अगर आप थोड़ा और ज़्यादा बना रहे हैं तो एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट आप यहाँ पर डालिए। अब इस पेस्ट को हम भून लेते हैं प्याज के साथ में, जिससे इसके कोई भी कच्चापन ना रहे। अच्छे से भून लेने के बाद में इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालना है जिससे जो प्याज है वो सॉफ्ट हो जाए, नीचे जले नहीं। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो मसाला है मेरा वो बिल्कुल भी जला नहीं है, नीचे लगा नहीं है। अब डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर, साथ ही साथ डालेंगे धनिया पाउडर। तो धनिया पाउडर डालिएगा एक चम्मच, हल्दी पाउडर आधी चम्मच या उससे थोड़ी सी कम डाल सकते हैं। लाल मिर्च का पाउडर अपने स्वाद के हिसाब से जितना तीखा खाना पसंद करें, और बिल्कुल थोड़ा सा डाला है गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच से भी कम, बस हल्की सी महक के लिए। सूखे मसालों को मिक्स कर लेंगे। गैस की आंच को लो रखेंगे जिससे मसाले जो जले नहीं। थोड़ा सा पानी, एक टेबलस्पून के जितना पानी डाल दिया है जिससे जो मसाला है वो एक साथ बाइंड हो जाए अच्छे से। थोड़ा सा पानी और डाला है और एक बार इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से पका लेते हैं जिससे जो तेल है वो रिलीज हो जाए और एक अच्छा सा मसाला हमें मिल जाए। रेसिपी दोस्तों नई है, टेस्ट नया है इसका, लेकिन इतना कमाल का टेस्ट आता है कि जब आप खाएंगे तो आपको ये नई रेसिपी बहुत पसंद आएगी, क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी है। इसको खाने के बाद में आपको मसालेदार फील नहीं होता है, बहुत ही हल्का हल्का फील करते हैं और पचने में भी ये बहुत आसान है। दही डाल रही हूँ यहाँ पर मैं, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं। तो मैंने यहाँ चार बड़े चम्मच दही डाला है। ताज़ा दही लेना है आपको, ज़्यादा खट्टा दही है तो फिर कम ही डालें या फिर अवॉइड करें। दही आपको डालना ही डालना है, लेकिन ताज़ा दही डालेंगे तो ज़्यादा बढ़िया सब्ज़ी बनेगी। आँच को बिल्कुल लो रखना है जिससे जो दही है वो फट ना पाए। आप चाहे तो यहाँ पर हंग कर्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि थक्का दही। वो दही भी बहुत ही बढ़िया क्रीमीनेस देता है इस सब्ज़ी में। अब इसे बराबर चलाते हुए हम लो फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक जो दही है हमारा वो अच्छे से गर्म नहीं हो जाता, थोड़ा सा इसमें उबाल नहीं आ जाता है।
दही डालने की वजह से, क्योंकि अभी दोस्तों हम गर्मियों में बना रहे हैं तो दही तो आप वैसे भी जानते हैं पचाने में कितना बढ़िया होता है और स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा है। तो बस जैसे ही ये अच्छा खासा गर्म हो जाएगा, बॉयल आने से पहले ही हम इसमें बैगन डाल देंगे। जो हमने फ्राई करके रखे थे बैगन बहुत ही सॉफ्ट हो गए हैं दोस्तों, और इन्हें अब डाल करके हम मिला देंगे। तो बैगन यहाँ पर मैंने आठ से नौ बैगन लिए हैं। छोटे छोटे बैगन हैं, ज़्यादा रहेंगे तो अच्छा रहेगा, ग्रेवी के साथ में अच्छे से मिक्सअप हो पाएंगे। अब इन्हें अच्छे से आप मिक्स कर दिए जिससे जो ग्रेवी है वो कट्स के अंदर यानी बैगन के अंदर तक जा पाए और ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से पक सकें। इस रेसिपी में आपको थोड़ा जल्दबाजी नहीं दिखानी है दोस्तों कहीं पर भी। तो अब आप देख पा रहे होंगे जो ग्रेवी है वो उबलने लगी है, इसमें बॉयल आ गया है। मैं थोड़ा सा पानी इसमें और डाल रही हूँ क्योंकि बैगन को मैं अच्छे से सॉफ्ट करना चाहती हूँ और इसे पकने में थोड़ा सा अभी टाइम लगेगा। हम इसे पाँच से सात मिनट लो मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे जब तक ये अच्छे से गल नहीं जाता है। तो थोड़ा सा नमक भी डाल रही हूँ बैलेंस करने के लिए। नमक और मिर्च आपको अपने स्वाद के हिसाब से ही डालना है। इसके बाद हम इसी स्टेज पर हरा धनिया डाल देंगे। अगर हरा धनिया है तो डाल दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं, डाल देंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। कवर कर देंगे लो मीडियम फ्लेम पर, इसको आराम से अब हम पकने देंगे जिससे बैगन है वो बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहना चाहिए। तो अब इस ग्रेवी में जो बैगन है वो अच्छे से पक रहा है। आपको गाढ़ापन दिख रहा होगा नीचे, दही की वजह से ये पतला लग रहा है अभी, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडा होगा तो जो बैगन है वो काफ़ी ग्रेवी को अब्जॉर्ब करेगा और बिल्कुल भी एकदम ड्राई जैसे हो जाएंगे। बैगन अच्छे से पक जाएंगे तो हम गैस को बंद कर देंगे दोस्तों। और बस इन्हें आप रोटी, पराठे या चावल के साथ खाइए। बहुत ही मज़ेदार दही बैंगन की रेसिपी तैयार हुई है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।